हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और अभी मैं काट रही हूँ दाल, मुझे फ्राई करनी है तो उसके लिए ये लहसुन प्याज वगैरह। दाल मेरी बन गई है और मुझे बस फ्राई करनी है। तो मैंने चने की दाल और उसमें उड़द की दाल मिलाकर बनाई है। और ये सामने बोरी रखी है साइड में तो इसमें रखा है मेरा राशन आया है जो तो अभी मैंने निकाला नहीं है, रात को आया था और वो भी मुझे निकालना है। तो सुबह तो ये सारे कामों की जल्दी होती है तो इसलिए नहीं निकाला। तो अभी मैं दाल फ्राई करूँगी और उसके बाद रखूँगी चावल बनने के लिए। दोपहर का खाने की तैयारी कर रही हूँ। बच्चे भी दाल वगैरह भी नहीं पसंद करते हैं और आजकल अब सब्जियाँ हैं जो वो थोड़ी सी काफ़ी टाइम हो गया है वही खाते खाते तो उनसे भी बोर हो गए हैं। अब मतलब अब कुछ दिनों में थोड़ी दूसरी सब्जियाँ चलने लगेंगी। तो अभी मटर, गोभी और गाजर यही सब्ज़ी चल रही थी सर्दी वाली, तो उनसे भी बोर हो गए खाते खाते, बहुत नखरे दिखाते हैं। तो आज मैं कई दिन बाद दाल बना रही हूँ, लेकिन वो दाल भी आजकल के बच्चे बिल्कुल भी दाल वगैरह नहीं पसंद करते। तो सुबह मैंने थोड़े सी मेथी आलू बनाए थे, तो वो सुबह नाश्ते में हो गए थे और अभी दोपहर के खाने में बनाए हैं दाल। और इधर मैं चावल लगा दूँगी कुकर में। और मैंने कपड़े भिगो रखे हैं गर्म पानी में, काफ़ी देर से भीग रहे हैं क्योंकि अभी कपड़ों की ही धुलाई चल रही है teen char दिन से। तो मुझे अभी जाकर कपड़े धुलने हैं। क्या है कि अभी थोड़ा जल्दी से धुल के डाल दो तो अच्छे से सूख जाते हैं। वैसे तो धूप अच्छी निकल रही है अब, तो सूख जाते हैं। और बस अभी मैंने भिगो के रखे हुए हैं कुछ बेडशीट वगैरह है, रजाई के कवर है और दो तीन दिन से धुल रही हूँ, कुछ तो मेरे धुल गए हैं और कुछ हैं धुलने के लिए। तो चलो धुल लेती हूँ क्योंकि ये भी सब अब धुल धुल के हैं, जो बिस्तर वगैरह वो रखने हैं, जो ज़्यादा हैवी रजाई वगैरह है तो वो रखनी है।
और वैसे तो मैं दो तीन दिन से मशीन ही लगा रही थी, लेकिन आज मशीन नहीं, हाथ से ही धुलूँगी। ये बिछाने वाला बिस्तर है तो इसको थोड़ा सा आ, मैंने गर्म पानी में ही डाल दिया था और थापी से थोड़ा सा पीट पीट कर धुल दूँगी तो अच्छे से साफ़ हो जाएगा। आ, मतलब ऐसे साफ़ करने से काफ़ी अच्छे साफ़ हो जाते हैं बिस्तर, लेकिन जब टाइम नहीं रहता है तो मशीन में ही लगा देती हूँ। और आज थोड़ा टाइम था तो मैं हाथ से ही धुल ले रही हूँ। और ये है गरम वाली बेडशीट है और गरम वाले रज़ाई का कवर था, तो ये तो ऐसे हैं थोड़े से गुनगुने पानी में डाल दो तो बहुत जल्दी साफ़ हो जाते हैं। क्या है कि जो कॉटन के होते हैं और जो सूती रज़ाई के कवर वगैरह होते हैं वो थोड़ा सा साफ़ करने में टाइम लगता है, लेकिन ये वाले हैं जो वो ये तो बहुत जल्दी साफ़ हो जाते हैं। तो बस थोड़े गुनगुने पानी में पड़े हुए थे, हो गया आधा पौना घंटा, क्योंकि मैं भिगो कर अपने दूसरे कामों में लग गई थी। घर में भी इतने काम होते हैं, पूरा दिन निकल जाता, नहीं मालूम पड़ता है काम करते करते। और जो लोग घर का और बाहर का काम करते हैं उनके लिए तो पता नहीं, पर मेरा तो जो घर का ही काम होता है उसी में ही काफ़ी मैं तो थक जाती हूँ। और अभी कुछ कपड़ों वपड़ों की धुलाई चल रही है तो कुछ ज़्यादा है, क्योंकि बस कुछ दिनों तक है, फिर ये कपड़े जब रख जाएंगे तो ज़्यादा कपड़े नहीं होंगे। सर्दियों में ही ज़्यादा होते हैं, गर्मियों में उतने कपड़े नहीं होते हैं। और ये मैं गुनगुने मतलब गर्म पानी मिक्स करके, ठंडा गर्म मिक्स करके उसी में ही निकाल रही हूँ।
क्योंकि जो पानी है वो टंकी का है और टंकी का पानी तो वैसे ही काफ़ी ठंडा होता है और जो ज़मीन का पानी ताज़ा निकलता है वो तो ठीक होता है, वो उतना ठंडा नहीं होता है, लेकिन जो टंकियों में भरा हुआ पानी होता है वो काफ़ी ठंडा होता है। तो मैंने उसमें भी, तो हमारे तो वही टंकी वाला पानी आता है, समर वगैरह नहीं है, तो बस उसमें मैं गर्म पानी ही मिक्स करके और ऐसे ही काम करती हूँ। अभी अभी धूप तो निकलने लगी है, लेकिन फिर भी पानी तो अभी थोड़ा ठंडा ही रहता है, तो ऐसे ही काम करना पड़ता है गर्म पानी मिक्स करके। हाँ, अगर कहीं खुले में बैठकर धुलो कपड़े, तो जैसे छत में या आँगन वगैरह हो और जहाँ धूप आ रही हो, तो फिर ये है कि वहाँ तो उतने ठंडे पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये जो मेरा बाथरूम है ये रूम के अंदर का है, तो पानी जैसा ठंडा होता है वैसे बाथरूम भी ठंडा ही होता है मेरा, क्योंकि इसको भी धूप वगैरह नहीं लगती है। हाँ, जो छत वगैरह पे धुलो तो अच्छा रहता है, क्योंकि आ, मतलब ऊपर की धूप भी लगती रहती है और पानी वगैरह भी उतना ठंडा नहीं लगता है अगर धूप में बैठकर काम करो तो। तो ये मेरा है ना बिछिया फंस गया था कपड़े में, तो वही खुल गया था, ढीला सा हो गया था, तो वही मैं कट कस रही थी ईंट पर रखकर। और ये जो ईंट है इस ये मेरे बाथरूम में ही रहती है। क्या है कि यहाँ मुझे पत्थर वत्थर तो मिलते नहीं हैं यहाँ पर, जैसे कभी-कभी ना पैर की एड़ियाँ होती हैं ना, वो थोड़ा सा जैसे कभी फट जाती हैं, गंदी सी लगती हैं, तो इस ईंट में अच्छे से रगड़ दो तो साफ़ हो जाती हैं। जैसे पत्थर वगैरह होते हैं ना हाथ पैर रगड़ने के लिए, वैसे मैं हाथ वगैरह तो पत्थर वगैरह नहीं चलाती और वैसे यहाँ पे मिलते भी नहीं हैं, सिर्फ वो ना पैर की एड़ियाँ रगड़ने के लिए ये ईंट है ना मेरे बाथरूम में ही रखी रहती है, काफ़ी टाइम से रखी हुई है। तो इससे ना एड़ी वगैरह या पैर का जो तलवा वगैरह है ना उसको रगड़ लो तो अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो बस उसी काम की ये ईंट है मेरी।
और धुल गए मेरे कपड़े, अभी नहाना तो रह गया है। तो पहले कपड़े वगैरह धुल कर और इन्हें धूप वगैरह में डाल दूँगी, उसके बाद नहाऊँगी बैठकर। तो बस ये मैं ब्रश से रगड़ दूँगी फ़र्श को, जिससे क्या है सरफ वाला पानी है जो वो जमेगा नहीं, निकल जाएगा अच्छे से। क्योंकि बाथरूम मेरा थोड़ा सा ना इसमें हाँ पैर जल्दी से स्लिप होता है। ये पुराना काफ़ी टाइम से बना हुआ है ना, इस करके इसका जो फ़र्श है तो बहुत ज़्यादा स्लिप होने वाला हो गया है। बहुत चिकना टाइप में हो गया है, बहुत स्लिप होता है तो इस करके। तो जब भी कपड़े वपड़े धुलती हूँ तो झाड़ू से साफ़ करती हूँ, लेकिन मैं ब्रुश ज़रूर मार देती हूँ, जिससे क्या साबुन वगैरह का पानी ना जमे, क्योंकि मैं ना यहाँ पर एक दो बार स्लिप हो चुकी हूँ, इस करके मुझे डर लगता रहता है। तो बस हो गए कपड़े मेरे, और अब मैं इन्हें ड्रायर में डालकर सुखा लूँगी और फिर धूप में डाल दूँगी, क्योंकि मेरे बाहर जगह भी बहुत कम है तो उतने में एक के ऊपर एक कपड़े भी डालने पड़ते हैं मुझे।